नमस्कार। महिलाएँ हो या पुरुष हो, वो हमेशा ये चाहते हैं कि उनकी जो चेहरे की त्वचा है वो हमेशा अच्छी दिखे। मगर आजकल क्या होता है कि तनाव भरे माहौल में, टेंशन भरे माहौल में हम खान पान का, रहन सहन का ध्यान नहीं रख पाते, जिससे हमारे चेहरे पे की सुंदरता नष्ट होती चली जाती है। ख़ास तौर पर जो आंखों के नीचे काले दाग आ जाते हैं, जिसे दूर करना हर महिला या पुरुष चाहते हैं। तो उनको इस वीडियो में जो उपचार बताऊंगा उसको इस्तेमाल करके वो अपने चेहरे पे, ख़ास तौर पे आंखों के नीचे जो काले घेरे हो जाते हैं, वो इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। वो लोग भी इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं जिनके चेहरे पे भी काले काले दाग हो जाते हैं, वो भी इस उपचार को करके लाभ उठा सकते हैं। मगर ख़ास तौर पे उनके लिए ये वीडियो है जो ये काले दाग से परेशान है, नीचे काले घेरों से परेशान है, आंखों के नीचे काले घेरे उनको तंग करते हैं, वो इसका इस्तेमाल करें और पूर्ण रूप से पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएं। काले घेरों की समस्या महिलाओं को ज़्यादा होती है पुरुषों की तुलना में और उनकी सुंदरता को भी नष्ट कर देती है। ऐसा लगता है जैसे कि वो बीमार पड़े हों काफ़ी समय से। और जब काले घेरे पहले हल्के होते हैं मगर धीरे धीरे जैसे जैसे पुराने हो जाते हैं वैसे वैसे भी वो गहरे होने लग जाते हैं। काले घेरे तब होते हैं आंखों के नीचे जब जो आंखों के नीचे जो हमारी त्वचा है उसके नीचे भी छोटी छोटी बारीक नसें होती है जिनके अंदर रक्त संचार, जो खून का सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होता, जिससे ऊपर वाली त्वचा को पूर्ण पोषण नहीं मिल पाता, जिससे वो धीरे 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 मुरझाने लग जाती है और उनका कालापन बढ़ने लग जाता है, उस जगह का कालापन बढ़ने लग जाता है। अब मैं आपको इसके लक्षण बताया तो लक्षण में विशेषकर यही होता है कि आंखों के नीचे की जगह जो होती है चारों तरफ की, खास तौर पे नीचे की जगह, वो काली नज़र आने लग जाती है और एक पूरी तरह से सर्कल बन जाता है काला घेरों का, जिसे काले घेरे के नाम से भी जाना जाता है। कारण होता है हार्मोन्स इनबैलेंस हो जाने के कारण हो जाता है। और दूसरे नंबर में क्या होता है कि शरीर में कमज़ोरी आने के कारण हो जाता है। कई लोगों को पेट में गर्मी और बाई की शिकायत बढ़ जाती है, उसके कारण भी आंखों के नीचे काले घेरे की समस्या उत्पन्न हो जाती है। कई बार कई बीमारियों के कारण भी ऐसा हो जाता है। कई बार हम नींद पूरी नहीं ले पाते या टेंशन ज़्यादा रखते हैं, उसके कारण भी हो जाता है। कई बार हम बाजार का तला फला ज़्यादा खाते हैं तो उसके कारण भी आंखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं। महिलाओं को सफ़ेद पानी ज़्यादा पड़ने लग जाता है या वजाइनल इन्फेक्शन हो जाता है, उसके कारण भी कई महिलाओं को देखा जाता है, या पुरुषों को वीर्य दोष हो जाता है जिसकी वजह से भी काले घेरे आंखों के नीचे उत्पन्न हो जाते हैं। अब मैं आपको घरेलू उपचार बताता हूँ। घरेलू उपचार में आपने क्या करना है, एक इंच का खीरे का टुकड़ा, इतना मोटा आपने खीरे का टुकड़ा लेना है, मिक्सी में डालना है और आधा टमाटर मान के चले कि इतना टुकड़ा आपने टमाटर का मिक्सी में डालना है और इतना ही प्याज का टुकड़ा आपने मिक्सी में डालना है और उसमें आधा नींबू निचोड़ देना है और उसे अच्छे से चला देना है। जब पेस्ट बन जाए उसको कपड़े में डाल के उस पेस्ट को अच्छे से निचोड़ लेना है। उसके अंदर से जो रस निकलेगा ना, उस रस को आप किसी कटोरे में डाल के रखें और उसको रुई डुबो के आँख को बंद करके रुई लेके अच्छे से ऐसे मसाज करें। फिर इस आँख को दूसरी रुई से, सूखी रुई से लेके पोंछ दे। अगर वो अंदर भी चला जाता है तो ज़रा सा जलन सी होती है, आंखों से पानी आता है और कोई नुकसान नहीं है किसी प्रकार का। इसी विधि को आप इस आंख पे करें और फिर उसके बाद सूखी रुई से पोंछ दें। सुबह शाम इसका मसाज करें और इसको सुरक्षित रखने के लिए आप किसी फ्रीजर में रख दें। जब आपने आज बनाया तो मान के चलिए आप इसको शाम को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगले दिन बनाने के लिए आप अगले बार इसी तरीके से दोबारा अगले दिन बना लें। ऐसा रोजाना सुबह शाम अगर आप मालिश करेंगे तो बहुत जल्द आंखों के नीचे जो आपके काले घेरे की समस्या उत्पन्न हो गई है, जिसे हम डार्क सर्कल बोलते हैं, वो पूर्ण रूप से बहुत जल्द खत्म हो जाएगा और आप पूर्ण रूप से फिर से पहले जैसे सुंदर दिखने लग जाएंगे या लग जाएंगी, सुंदर दिखने लग जाएंगी। यह मोटे भाषा में कह लीजिए कि आपकी सुंदरता पहले वाली फिर से वापस आ जाएगी। इसका कई लोग पूछते हैं जी कितने दिन लगातार इस्तेमाल करें, तो आप इसका एक से तीन महीने इस्तेमाल करने से ही अपने आप को पूर्ण रूप से स्वस्थ कर सकते हैं। अब मैं आपको आयुर्वेदिक उपचार बताने जा रहा हूँ। आयुर्वेदिक उपचार में आपने क्या करना है, लगभग दो इंच का इतना सा टुकड़ा आपने सेब का डालना है मिक्सी में और दो इंच का एलोवेरा का टुकड़ा आपने मिक्सी में डालना है और चार पीस उसमें अंगूर के डालने हैं और उसे अच्छे से घुमा देना है। और उसके बाद जब पेस्ट तैयार हो जाए उस पेस्ट को सूती कपड़े में डाल के अच्छे से निचोड़ लें। उसका जो रस निकलेगा उसमें थोड़ा सा शहद मिला के उसमें रुई में डुबो के उस रस को अच्छे से मालिश करें। सुबह शाम इस मालिश को करें। जो बच जाए उसे आप शाम के लिए भी रख दें। अगले दिन आप दोबारा इसको नए सिरे से बनाएं, क्योंकि एक बार बनाया हुआ सिर्फ एक दिन ही चलता है, अगले दिन इसका इस्तेमाल मत करें। और इसका इस्तेमाल कुछ समय तक, थोड़े ही समय लगातार करने से आंखों के नीचे जो काले दाग हो गए हैं, जिसे काले घेरे या डार्क सर्कल के नाम से जाना जाता है, वो पूर्ण रूप से नष्ट हो जाता है और चेहरे की सुंदरता फिर से वापस आ जाती है। अब मैं आपको रेडीमेड उपचार बताता हूँ। रेडीमेड उपचार उन्हें बताया जाता है जिनके पास समय का अभाव होता है। पाँच बूंद बादाम का तेल लें, पाँच बूंद नारियल का तेल लें और पाँच बूंद आप उसमें एरंडी का तेल, जिसे हम कैस्टर ऑयल के नाम से जानते हैं, मिला के उसे अच्छे से मिला के रुई की सहायता से सुबह शाम इस तरीके से मालिश करें और मालिश लगभग दो से चार मिनट रोजाना करें। ऐसा दिन में दो बार करने से बहुत जल्द आंखों के नीचे काले घेरों की समस्या जो बहुत ज़्यादा तंग करती है वो पूर्ण रूप से नष्ट हो जाती है और चेहरे की त्वचा हमेशा के लिए सुंदर बनती चली जाती है और उसमें की सुंदरता बढ़ती चली जाती है। अब मैं आपको परहेज बता देता हूँ, क्योंकि बिना परहेज के कोई दवा असर नहीं करती है।
तो सबसे पहले मैं आपको कहूँगा सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर लें। इससे कम नींद लेने से भी आपको परेशानी उत्पन्न होगी और आपके शरीर का हार्मोन्स जो है असंतुलन होगा। इसी तरह टेंशन से अपने आप को जितना दूर हो सके उतना दूर रखें। बाज़ार का तला फला या ज़्यादा चाय कॉफ़ी या ज़्यादा तेज़ मिर्च मसाला या ज़्यादा नशीली चीज़ों का इस्तेमाल मत करें। आपके लिए जो फ़ायदेमंद है अब वो बता देता हूँ। गुनगुना पानी या ताज़ा पानी, सर्दियों में गुनगुना पानी और गर्मियों में ताज़ा पानी कम से कम आठ नौ गिलास रोज़ाना हर दो घंटे के अंतर पे ज़रूर पिएं। ऐसा करने से आप हमेशा जो है काले घेरों से दूर रहेंगे और आपकी त्वचा हमेशा सुंदर रहेगी। इसी तरह फल फ्रूट जो मौसम के अनुसार आते हैं उनका इस्तेमाल करें, फल फ्रूट के रस का इस्तेमाल करें, हरी साग सब्जियां, हरी साग सब्जियों का सूप, सलाद का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। दूध का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा और Aankon Ke Neeche Kaale Ghere की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। अंकुरित काले चने का इस्तेमाल करें, अंकुरित मूंग का इस्तेमाल करें और अपने Aankon Ke Neeche Kaale Ghere की समस्या को हमेशा के लिए दूर कर लें। और लास्ट में मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि मेरे बताए गए इन नुस्खों से अगर आपको पूर्ण लाभ मिले तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको पूर्ण लाभ नहीं मिलता तो आप नज़दीकी डॉक्टर से या हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।